सवाल चरण सिंग सापरा साब आप से चुकि आप मुंबई से जोईन कर रहे हैं तो सवाल ये है कि क्या मुंबई की बैठक में कुछ नए चेहरे गठबंधन के कुछ नए सहयोगी भी हमें दिख सकते हैं क्योंकि एक चर्चा ये भी है कि आप लोगों की बातचीत बीएसपी की जो बैठक है उसके अंदर बहुत सारे नए निर्णे होंगे कि इस गठबंधन का ये इंडिया का स्वरूप किस तरह से उभर के निकलेगा किस तरह से जॉइंट रैलीज होंगी कब कब होंगी शायद इसके उपर लोगों भी इसमें डिस्पले हो तो ऐसे बहुत सारी च उख्या मुद्दे रहेंगे देश के जो कॉमन मिनिममम प्रोग्राम में रहेंगे तो ऐसे बहुत सारी चर्चाएं हैं जो मेरे ख्याल से 31 और एक तारिक को जो मन्थन होगा उसमें से निकल करके आएगी और इंडिया और मजबूत हो करके आएगा कौन जुड़ेगा ये भी आपको उसी दिन पता चल जाएगा लेकिन एक बात सिधी है कि जो लोग कहते थे कि एक अकेला सब पर भारी उनकी निकल गई हेकडी सारी अब उनको अपना कुनबा बढ़ा करना पड़ रहा है उनके अंदर ही गवराट हो गई है वो किसी किसी को छोटी छोटी पार्ट ऑट्या यानि टुकडे-टुकडे गैंग हमको बोलते थे लेकिन टुकडे-टुकडे जमा करने की नौबत जो है वो NDA की आ गई है इससे सिध होता है कि आपने आपको जो स्वेमभू मजबूत सरकार कहते थे वो अब मजबूर हो गए है यसमजबूर सरकार है और इंडिय जो है वो जनता के मुद्दों पर लड़ेगा जनता के मुद्दों को प्राथमिक्ता देगा और ये परदा फास करेगा कि किस तरह से इंडिया वर्सिज एंडिये का ये लड़ाई चलेगी साब कुछ प्रश्ण है उस पर में बाद में आऊंगा लेकिन डॉक्टर अजयाय आलुक हमारे साथ जुड़े हों हैं अजयाय आलुक साब ये कह रहा है कि बहुत से टुकड़े आपने जोड़ लिए और आप कहते थे कि एक अकेला सपर भारी और ये तो कह रहा है कि आपकी निकल गए हेकड़ी सारी है कि दखिये सापरा साब मेरे मित रह उन्होंने बहुत अच्छा इबात कहीं कि हम बिलेंगे कॉमन मिनिमम् प्रोग्राम की बात करेंगे बिलकुल मिलेंगे ये बात करेंगे करप्ट मैल प्रैक्टिस कैसे आगे किया जाए उसकी एक रूप तियार करें इन्होंने कहा भारती जनता पार्टी का कमल खिलाने के लिए तो मैं साव बता दूसाइब जब तब कॉंग्रेस की मिट्टी इस देश में है न वो इतनी गंदी मिट्टी है कि कमल अपने आप खिलते रहेगा बड़ा होते रहेगा बड़ा होते रहेगा जैसे 2014 में देखिए खिल के आया 282 फिर और करप्शन करो कॉंग्रेस का निकला कॉंग्रेस की मिट्टी और खराब होई फिर होगया 303 अब इस बार तो और खराब हो गई है गर्त में चली गई है तो इस बार सवा 300 साड़े 300 अकेले भी ये पी रहेगी खैर दूसरी बात करते हैं इस गड़ बंदन के एक व्यापक मुद्दा देखिए राम जी आपके दर्शत सुन रहे होंगे इस सारे गड़ बंदन में लोग हैं भारती जिनता पार्टी विरोधी मोधी विरोधी इस हद तक विरोधी है कि देश विरोध करने के लिए भी तयार हो जाते हैं जो बहुत हैं कि अगर ऐसा एक माहौल बनाए कि देश में ये संदेश जाए कि कॉंग्रेश सब कुछ द्यान करने को तयार है और ये मोधी विरोधी वोट एक जगर है लेकिन इन लोग की छेत्रिये पार्टी के साथ हम मिलके समझोता करेंगे लेकिन सचाई ये है कि ये छेत्रिये प किसी को बनने नहीं देना चाहते हैं ये ठीकर अफोड़ेंगे छेत्रिये दलों पे और उसके बाद ये जहां जहां हो सका अब अपने इसाफ से चलेंगे नहीं तो ये अकेले रड़ेंगे और चाहेंगे कि पोलराइज माहौल का सारा फाइदा कॉंग्रेस पार्टी को मिल बिल्कुल सापरा साब इस सवाल के साथ कि ये वैचारिक आप लोगों की एक जुटता है सभी की या फिर ये वाकई सिर्फ मोदी विरोध है मोदी को अटाना है तो साथ आ जाईए ये मोदी विरोध से जादा मोदी और भारतिय जनता पार्टी की नीतियों का विरोध है कॉंग्रेस पार्टी को सत्ता का लालच नहीं है लेकिन हम सत्याग्रह के माध्यम से सत्याग्रह के माध्यम से जो विभाजनकारी राजनीती करते हैं जो नफरत फैलाते हैं जो इस द थपड़कांड मुझफर नगर में जो हुआ है यानि छोटे बच्चे उनकी क्लास के अंदर अगर विभाजनकारी चीजे विभाजनकारी बाते होने लग जाएं तो ये देश ये पार्टी को गर्क में जाने की बात कर रहे थे भारतिय जनता पार्टी देश को गर्क में थी रही इनका कोई मंत्री वहां तक नहीं गया उन रेसलर भेनों को हम लखिंपूर खीरी के किसान जिनको मंत्री पुत्र ने टायरो ठले रोंड दिया उनको न्याए दिलाना बाकी है तो ये तमाम सारे मुद्रे हैं यहां हम बात गटबंदन की कर रहे हैं, कॉंग्रेस इंडिविजुल की बात नहीं कर रहे हैं, सवाल यह है कि जब आपके सहयोगी गटबंदन के साथी, अर्विंद केजरिवाल मद्यप्रदेश में जाते हैं और बताते हैं कि बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ने बारी-ब प्रदेश को लूटा हमको मौका दे दीजिए, 36 गड़ में जाते हैं बताते हैं यहां बिजली ने आती, स्कूल बहुत गटिया हैं, कॉंग्रेस की सरकार ने कुछ नहीं किया, तो आप कैसा कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाना चाहते हैं, गठबंदन में सामिल होने के सामने आएगा, अगर आप हम से सवाल करते हैं तो इन से भी पूछिए, कि जो संजे निशाद हैं या ओम प्रकाश राजबर जो हैं, क्या वो जातीगत राजनिती नहीं करते हैं, यह कि यह इसके उपर भारती जंता पार्टी को उप्तर देना चाहिए, क्या जो जातीगत आपकी बात आएगी, आप सवाल को सवाल की जगा पे लिजिए ना, यह कि अगर मैं आपका समय भी दूँगा, अगर मैं आपका समय ले रहा हूं तो आपको समय भी दूँगा, मैं सिर्फ यह किया रहा हूं, कि संजा निशाद ओम प्रकाश राजबर गटबंदन में आने क बात यह कहें, कि बीजेपी ने सबको लूट लिया, तो आपका यह सवाल जायज है, हर दलका एक राजनीती करने का स्टाइल है, और वो राजनीती वैसी करेगा, आपके हिसाब से आरजडी राजनीती नहीं करेगी, ना जेडी यू करेगी, वो अपने हिसाब से करेंगे, लेकिन वो यह नहीं कहेंगे कि कॉंग्रेस चोर है, अगर वो यह कहें, तो क्या यह सवाभाविक सवाल नहीं है, क्या आप लोग एक मंच पे अभी नहीं है? मैं यह कह रहा हूँ कि जातिगत जनगनना, यह भारतिय जनता पार्टी को पसंद नहीं है, क्या संजे निशाद और ओम प्रकाश राजबर या अनुप्रिया पटेल इस मुद्दे के साथ हैं, यह उत्तर देना चीए भारतिय जनता पार्टी को, तो ऐसे कई सारे मुद्द प्रोग्राम के तहट, इंडिया जीतेगा, इंडिया आगे बढ़ेगा. कर रही है, इसमें हम सत्याग्रा करेंगे, तो यह तो आपके सत्याग्रा का चरित्र हो गया. मैंने एक शब्द ही नहीं बोला था बीच में. मैंने एक शब्द भी बीच में आपके नहीं बोला था. आज जो बिहार में यह जाती का जनगर्णा के नाम पर ड्रामे बाजी हो रही है, इसका कोई रिजर्टेंट तो निकलने वाला नहीं है, क्योंकि यह संवेधानिक होगा यह नहीं, यह आप भी जानते हैं, करनाटका में तो आप करवा चुके न, क्या निकला? तो इसलिए जनता को मुर्ख बनाना बंद कर दीजे, पहली बात.